दो सितंबर को मनाय जाने वाले गणेश चतूर्थी महोच्चाव को लेकर शेयर के विभिन हिस्तानों पर भगवान गणेश की प्रतिमाय स्थापित कर 11 दिनों तक कई धार में कारिक्रमाय जित किये जाएंगे महोच्चाव को लेकर मूर्तिकार अपने परिवार के साथ दिन राद भगवान गणेश की आकरशक मूर्तियां तयार करने में जुटे हो हैं शेहर के पीजी कॉलेज के आगे बड़ी संख्या में गणेश प्रतिमाय तयार की जा रही है जिल्ले भर में 2 सितंबर को गणेश चतूर्ती का पर्व धूमधाम से मनाया जाएगा इसके साथ ही 11 दिवस्य गणेश मौचव का भी आगाज होगा इस दिन शेहर के विबिन स्तानों पर बगवान गणेश की प्रतिमाय स्थापित कर 11 दिनों तक कई धार में कारिकरम आयोजीत किये जाएंगे गणेश चतूर्ती को स्तापित होने वारे गणपती की प्रतिमाओं का निरमान करने के लिए इन दिनों मूर्तिकार अपने परिवार के साथ दिन रात लगे हुए हैं। इन कारिग्रों की ओर से भगवान गणेश की आकशक मूर्टिया तैयार की गई हैं। इसके लिए बकायदा राज की असनात को अतर महाविद्याले के आगे युद इस्तर पर कार्य किया जा रहा इस 11 दिवस्य गणेश मौर्ट सब पर भगवान गणेश की आकशक प्रतिमाय बनाने के लिए मूर्तिकार भाती भाती की गणेश प्रतिमाओ का निर्मान करने के साथ ही उन रंगों से कलाकारी करते देखे जा सकते हैं। पीजी कॉलेज के आगे बड़ी संख्या में ये कल अपने परिवार के साथ देरा जमाय हुए हैं और गणेश प्रतिमाओ की भारी डिमांड के चलते दिन रात काम में चुटे हुए हैं। गणेश चतूर्थी के दिन शहर के प्रत्यक गली महले में गणपती की प्रतिमाय स्थापित की जाएगी। इसके साथ ही 11 दिवस्य प्रत्यक दिन विभिन धार्मी कार्यक्रमों का भी आयोजन किया जाएगा। ऐसे में भगवान गणपती की प्रतिमाओं के निर्मान का कार्य भी योधिस्तर पर किया जा रहा है। शहर के पीजी कॉलेज के आगे बड़ी संग्या में गणेश प्रतिमाय तयार की जा रही ह जाएगा रहा है।